So guys यहाँ पर miui 12 की Indian ROM Redmi Note 8 users के लिए रोल आउट कर दी जा चुकी है। ये रोम कल शाम को रोल आउट की गई थी एंड मैंने कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू आप सबको बता दिया था, तो होपफुली आप लोगों को पता लग गया होगा। अब यहाँ पर मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया अपने स्मार्टफोन के अंदर एंड ये एक 2 GB की अपडेट थी। इसमें आपको miui 12 के साथ android 10 भी देखने को मिलता है, तो काफ़ी सही है। एंड पर्सनली मैं बताऊँ, मुझे देखो लैग देखने को मिला है, हैंग नहीं मिला है, थोड़ा बहुत लैग सिस्टम UI में है एंड बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आगे चलते हैं। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो और ऑल पे सेलेक्ट कर लो ताकि सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें जब भी मैं फ्यूचर में कोई नई वीडियो डालूं।
So guys, MIUI 12 install होने के बाद जब आपका फ़ोन बूट होगा तो सबसे पहली चीज़ आप लोग नोट करोगे वो है इसका वॉलपेपर, और जो दूसरी चीज़ है वो है लॉक स्क्रीन का क्लॉक फॉर्मेट। ये चौथा क्लॉक फॉर्मेट ऐड किया गया है miui 12 में एंड देखने में काफ़ी सही लगता है। जब आप लोग होम स्क्रीन के अंदर एंटर होते हो तो ये एनिमेशन देखा आपने, iOS की कॉपी करने की कोशिश करी गई है, डिट्टो नहीं कर पाए हैं बट ये भी सही है, तो काफ़ी अच्छा एनिमेशन है। और जो बैटरी आइकन है वो काफ़ी टाइम से बिल्कुल एक जैसा था, बट इस बार इसको फाइनली चेंज कर दिया गया है और देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, तो चेंज ज़रूरी था। अब चलते हैं कंट्रोल सेंटर की तरफ, जो कि काफ़ी हाईलाइटिंग फीचर था इसका। बाय डिफॉल्ट आपको miui 11 का ही देखने को मिलता है। एनेबल करने के लिए डिस्प्ले के अंदर ऑप्शन है यूज़ न्यू कंट्रोल सेंटर, इसको आपको एनेबल कर देना है। और अब यहाँ पर आप लोग जब भी राइट साइड से नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो कंट्रोल सेंटर आ जाता है। ऊपर के चार ऑप्शन को छोड़ के बाकी को कस्टमाइज़ कर सकते हो और मे बी फ्यूचर अपडेट्स में इनको भी कर सको। लेफ्ट साइड से नीचे की तरफ स्वाइप करने पर आपको नोटिफिकेशन सेंटर देखने को मिलता है, जहां पर आप लोग नोटिफिकेशन को कस्टमाइज़ कर सकते हो, कौन से दिखने चाहिए और कौन से नहीं दिखने चाहिए। और ऊपर की तरफ टॉप राइट कॉर्नर में आप लोग अगर बैटरी का आइकन देख सकते हो, काफ़ी टाइम से बैटरी का आइकन बिल्कुल सिमिलर था बट इस बार इन्होंने चेंज किया है एंड सीरियसली इसका मिनिमलिस्टिक लुक मेरे को काफ़ी सही लगा है। आप लोगों को भी लगा होगा, नीचे कमेंट में बता दो। और मैंने आपको बताया था कि अपडेट का साइज़ 2 GB का है, तो दो अपडेट्स को इंटीग्रेट किया गया था miui 12 और android 10। तो यहाँ पर आपको android 10 के भी कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं एंड फ्यूचर में हम लोगों को maybe horizontal type recent trace देखने को मिलेंगी, क्योंकि अभी तो देखने को नहीं मिली है। तो बस सिस्टम लॉन्चर की अपडेट का इंतजार है और चलते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ।
और जैसा कि इन लोगों ने अपने miui 12 के लॉन्च इवेंट में बोला था कि हम लोग प्राइवेसी के ऊपर भी काम कर रहे हैं, तो एक नया फीचर देखने को मिलता है प्राइवेसी प्रोटेक्शन का, जिसके अंदर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी आपने कितनी एप्लीकेशंस को कौन कौन सी परमिशन अलाउ करी है, कौन सी एप्लीकेशन स्पेशल परमिशन लेके बैठी हैं और मतलब कौन सी परमिशन खाम खा के आप लोगों ने दे रखी है, वो सब आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा स्पेशल फीचर्स में एक लाइट मोड करके फीचर नया ऐड हुआ है, तो सोचा आप लोगों को बता दूं। यहाँ पर बेसिकली अगर आप लोग इसको यूज़ करते हो तो इसमें आइकन बड़े हो जाएंगे, टेक्स्ट बड़ा हो जाएगा, साइज़ बड़ा हो जाएगा। बेसिकली अगर आपके घर में कोई बच्चा है या फिर कोई एज पर्सन है जिसको फ़ोन चलाने में दिक्कत होती है तो उनके लिए काफ़ी ईजी हो जाता है, काफ़ी हैंडी हो जाता है एंड यूज़ करने में थोड़ा सा लाइट हो जाता है। तो मुझे ज़रूरत नहीं थी तो मैंने इसको एनेबल नहीं किया, आपको ज़रूरत हो आप लोग कर सकते हो। लास्टली यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को बताऊँ तो एक फीचर है जो कि पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का फीचर है। अब उसके अंदर इन लोगों ने चेंज कुछ नहीं किया है, बस जो मेन है fingerprint, password and face unlock, इसको डब्बे में पैक कर दिया है, क्योंकि दिवाली का टाइम आ रहा है तो सोन पापड़ी का डब्बा चाहिए सबको, और कुछ किया नहीं है। यही सब कुछ फीचर्स थे। होपफुली आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो और कोई भी बात आपको पूछनी है बतानी नीचे कमेंट कर सकते हो। और डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना इंस्टाग्राम हैंडल दिया है, अगर डिस्क्रिप्शन चेक करोगे तो मिल जाएगा। कमेंट नहीं करना चाहते तो इंस्टाग्राम।